chattisgarh कांग्रेस प्रभारी कुमारी शैलजा के खिलाफ बयानबाजी के बाद शोकाज नोटिस जारी होने पर बृहस्पत सिंह ने फिर बयान दिया है। उनके मुताबिक पीसीसी एक साल पहले इतनी सजग होती तो आज हमारी सरकार होती। चरणदास महंत को कुर्सी की लालसा है, प्रभारी को पटाकर रखेंगे तो शायद नेता प्रतिपक्ष बन जाएँगे, इसलिए वो शैलजा के पक्ष में बयान दे रहे हैं।
के लिए भाजपा के बी ट्यूब के रूप में काम करने लगे थे। नरेंद्र अमित शाह जी से, गृह मंत्री से दिल्ली जाके मिलने लगे थे और आकर कांग्रेस के खिलाफ काम शुरू कर दिए थे। चार पन्ने का इस्तीफा विधानसभा में दिया था उन्होंने, सरकार को सौंप दिया था कि ये आरोप लगा दिया था कि सात लाख प्रधानमंत्री आवास का पैसा नहीं दिया गया है, जिसके कारण सदन से लेकर सड़क तक विरोध हुआ, भाजपा ने किया, कांग्रेस नेता घर घेरा गया, कांग्रेस के विरोध में माहौल पैदा किया गया। ये पूरी षड्यंत्र का हिस्सा था। उसी समय अगर उस मिनिस्टर के खिलाफ कार्रवाई हो गई होती तो शायद कांग्रेस को ये दिन देखने को किया। लेकिन महज चार दिन एक हफ्ते के अंदर deputy CM mister T S Singh Deo साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा कि छत्तीस में से बारह वादे पूरे हुए हैं और बाकी वादे नहीं पूरे हुए हैं, इसलिए पूरे कांग्रेस के सारे आला नेताओं को चैलेंज दे दिया, चुनौती दे दिया, उन्होंने उनको चैलेंज कर दिया। इसके बाद भी न तो यहाँ प्रभारी ने रिपोर्टिंग की उसके खिलाफ और न ही उनके खिलाफ कार्रवाई हुई, जिसके कारण कांग्रेस के विरोध में छत्तीसगढ़ में माहौल पैदा हुआ। तीसरा चीज़, प्रधानमंत्री के रायगढ़ प्रवास के दौरान छत्तीसगढ़ के डिप्टी सीएम ने भरी सदन सभा में इस बात का संबोधन करते हुए कहते हैं कि छत्तीसगढ़ में नरेंद्र मोदी जी ने उम्मीद से ज़्यादा मदद किया है, प्रधानमंत्री जी ने जो उम्मीद से ज़्यादा मदद किया है, कर रहे हैं और करेंगे, जिसके कारण छत्तीसगढ़ में बहुत ज़्यादा इसका निगेटिव कांग्रेस के पक्ष में गया, पॉजिटिव बीजेपी के पक्ष में गया, जिसकी report हाईकमान को, प्रभारी को करना चाहिए था, शैलजा मैम को, उन्होंने नहीं किया, कार्रवाई होना चाहिए था, नहीं हुआ, जिसके कारण कांग्रेस को आज ये दिन देखने को मिला है। इसके लिए पूर्णतः जिम्मेवार छत्तीसगढ़ के प्रभारी Shailaja madam, deputy CM T S Singh Deo, जो भाजपा के बी टीम के रूप में काम किया मिस्टर टी एस सिंहदेव साहब, इनके खिलाफ सख्त दोनों खिलाफ कार्रवाई होना चाहिए, पार्टी से निष्कासन की कार्रवाई होना चाहिए। अगर नहीं होता है तो उनके खिलाफ ये बहुत ज़्यादा निराशा होगी कांग्रेस के लोगों में और कांग्रेस को अपूर्णीय क्षति होगी। लोकसभा चुनाव पहले तत्काल कांग्रेस हाईकमान को कार्रवाई करना चाहिए और दिल्ली में जा रहा हूँ, दिल्ली हाईकमान से मिलकर भी सारी बातें बताऊंगा।